हेलो दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट और नॉलेजफुल होने वाली है, क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसे स्टॉक्स बताने वाले हैं जो मार्केट की गिरावट की वजह से अपने 52 वीक हाई से डिस्काउंट में मिल रहे हैं और ये तीन स्टॉक्स फंडामेंटली स्ट्रांग है और अच्छे वैल्यूएशन पे भी मिल रहे हैं। तो अगर आप अभी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो तो आप इन थ्री स्टॉक्स में से किसी भी स्टॉक को कंसिडर कर सकते हो। लेकिन दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने Amiron ka rasta इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए। तो चलिए दोस्तों, हम उन स्टॉक्स के बारे में जान लेते हैं। सो दोस्तों, हमारा पहला स्टॉक है जिसका नाम है आयरन लिमिटेड। ये कंपनी आईटी सेक्टर की कंपनी है और ये स्टॉक अभी उन्नीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। दोस्तों, आयरन लिमिटेड ये कंपनी बहुत सारी सर्विसेज प्रोवाइड करती है, जिसमें cash management services, door step banking and pickup services, CTS clearing processing, managing collection counters, account opening form processing, e stamping certificate, e registration fee collection, document management services, record management, address verification and credit verification, contact centre services, back office management services और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट सर्विसेज। ये सारी सर्विसेज प्रोवाइड करने का काम आयरन लिमिटेड ये कंपनी करती है। ये एक स्मॉल कैप कंपनी है और ये अभी ऑलमोस्ट 40% के डिस्काउंट में मिल रही है। तो चलिए दोस्तों, इस कंपनी के फंडामेंटल भी जान लेते हैं। इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 250 करोड़ का है, रिटर्न ऑन इक्विटी 10% का है और आर ओ सी 12% का है, जो कि एक एवरेज माने जाते हैं। अब बात करें इसके डेप्ट की तो कंपनी के ऊपर 5.36 करोड़ का डेप्ट है, जबकि कंपनी का एनुअल प्रॉफिट 9.60 करोड़ का है, इसलिए कंपनी को हम डेप्ट फ्री कंसिडर कर सकते हैं। तो चलिए अब इसके फाइनेंशियल कंडीशन भी देख लेते हैं। कंपनी का रेवेन्यू लगातार हर साल इंक्रीज हो रहा है। 2018 में कंपनी ने 37 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था और वहां से लगातार इंक्रीज होकर अब 2022 में कंपनी को 87 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट हुआ है और कंपनी का नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज हो रहा है। 2018 में कंपनी को 5 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था और अब 2022 में कंपनी को 10 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है और अभी इसके एक शेयर की प्राइस उन्नीस रुपये चल रही है, तो आप इसे कंसिडर कर सकते हो। नाउ दोस्तों, हमारा सेकंड स्टॉक है जिसका नाम हम वीडियो के एंड में बताएंगे, क्योंकि दोस्तों ये स्टॉक बहुत अच्छा है, इस कंपनी का फंडामेंटल भी बहुत स्ट्रांग है। तो पहले हम इस स्टॉक के बारे में जान लेते हैं। ये एक फार्मा सेक्टर की कंपनी है। ये 40 से भी ज़्यादा प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करती है और 25 कंट्रीज़ में अपने प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करती है। दोस्तों, कंपनी के product Cratus life care, Cratus evolve और क्रेटस राइट न्यूट्रिशन इस नाम से जाने जाते हैं। तो चलिए इसके फंडामेंटल की भी बात करते हैं। इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 766 करोड़ का है, इसका आर ओ ई 9.88% का है और आर ओ सी 10.6% का है, जो कि एवरेज माने जाते हैं। अब बात करें इसके डेप्ट की तो कंपनी के ऊपर 57.8 करोड़ का डेप्ट है और कंपनी का एनुअल प्रॉफिट 19.8 करोड़ का है। कंपनी के एनुअल प्रॉफिट से कंपनी के ऊपर ज़्यादा कर्ज है, तो ये कंपनी के लिए अच्छा साइन नहीं है।
दोस्तों, अगर कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास 46.12% का स्टेक है, पब्लिक के पास 53.88% की होल्डिंग है और फॉरेन इंस्टीट्यूशन, म्यूचुअल फंड और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इनके पास 0% की होल्डिंग है। तो चलिए इसके फाइनेंशियल कंडीशन भी देख लेते हैं। कंपनी का रेवेन्यू 2018 में 159 करोड़ का था, 2021 में 245 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट हुआ था, लेकिन 2022 में रेवेन्यू थोड़ा सा घटकर 220 करोड़ का हुआ है। और कंपनी का प्रॉफिट भी 2018 में 9 करोड़ हुआ था, 2021 में 29 करोड़ हुआ था और वहाँ से घटकर अब 2022 में 20 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। और अभी इसके एक शेयर की प्राइस नौ रुपये के आसपास चल रही है, तो आप इसे कंसिडर कर सकते हो। सो दोस्तों, हमारा थर्ड स्टॉक है जिसका नाम है DWARIKESH शुगर इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये कंपनी शुगर बनाने के साथ ही एथेनॉल भी मैन्युफैक्चर करती है, जो कि फ्यूल की तरह काम करता है। और गवर्नमेंट का टारगेट है 2025 तक पेट्रोल में एथेनॉल की ब्लेंडिंग को 20% करना, जिसकी वजह से कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज हो सकता है और ऐसा हो भी रहा है। इसलिए कंपनी को लॉन्ग टर्म होल्ड करने से बहुत अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। और अभी ये स्टॉक अपने 52 वीक हाई से 30% की डिस्काउंट में मिल रहा है। तो अब इसके फंडामेंटल देख लेते हैं। इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 1909 करोड़ का है। इसका आर ओ ई 24.8% का है, जो कि बहुत अच्छा है। और इसका आर ओ सी 20% का है, ये भी बहुत अच्छा है। और कंपनी के ऊपर 524 करोड़ का डेब्ट भी है। कंपनी का पी रेशियो 12% का है और इंडस्ट्री का पी 13.8% का है। दोस्तों, अगर कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास 42% का मालिकाना हिस्सा है। रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 46.96% की होल्डिंग है। फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 7.70% की होल्डिंग है और म्यूचुअल फंड के पास 3.25% की होल्डिंग है। तो चलिए इसके फाइनेंशियल कंडीशंस भी देख लेते हैं। कंपनी को 2018 में 1458 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट हुआ था और वहाँ से रेवेन्यू हर साल लगातार इंक्रीज हो रहा है। और अब 2022 में कंपनी ने 1974 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया है और अभी इसके एक शेयर की प्राइस सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रही है। तो आप इस स्टॉक को कंसिडर कर सकते हो। दोस्तों, हमने हमारे सेकंड स्टॉक का नाम आपको बताया नहीं था, तो उस कंपनी का नाम है syncom formulation लिमिटेड। सो दोस्तों, हमारे पहले स्टॉक का नाम था आयरन लिमिटेड, दूसरे स्टॉक का नाम है syncom formulation लिमिटेड और थर्ड स्टॉक का नाम है dwarikesh शुगर इंडस्ट्रीज लिमिटेड। तो आप इन सभी स्टॉक को कंसिडर कर सकते हो, लेकिन लेकिन दोस्तों आप इसमें से किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो तो लॉन्ग टर्म के लिए करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी फाइनेंशियल फ्रीडम।